अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज हम बना रहे हैं सिंगापुरियन चावल। तो इसके लिए हमने ये सारी चीज़ें जो है वो तैयार कर ली हैं। ये हमने शिमला मिर्च काट लिए हैं, साथ में ये गाजर भी, ये बंद गोभी, ये लहसुन और अदरक का पेस्ट। ये हमने ज़्यादा इसलिए बनाया है क्योंकि इसमें आधा हम जो है ये जो चिकन बनाएंगे सिंगापुरियन चावल के लिए उसमें डालेंगे और आधा हम स्पेगेटी में यूज़ करेंगे। और ये हमने बोनलेस चिकन लिया है जिसको हमने इस तरह से सारा जो है वो लंबाई की शेप में, यानी पतला पतला जिस तरह हो सकता है उसको काट लिया है इस तरह से। तो अब हम इसके लिए बाकी प्रिपरेशन करते हैं। तो आप वीडियो एंड तक ज़रूर देखें, इंशाल्लाह ये आपको बहुत पसंद आएंगे।
सबसे पहले हम बनाते हैं उसके लिए चिकन करी। तो इसके लिए हमने थोड़ा सा ऑयल लिया है। ऑयल जो है वो हमने गरम कर लिया है। अब हम इसमें सारा जो है वो चिकन डाल देते हैं। तो ये क्योंकि हमने बंद गोभी के साथ रखा था तो साथ में उसके भी कुछ पीसेस आ गए हैं। तो अभी हम पहले जो है वो चिकन फ्राई करेंगे ऑयल में। अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से आप हमारे वीडियो को सब्सक्राइब कर लें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी हर वीडियो को लाइक भी करें। तो ये हम इसमें हस्ब ज़ायका नमक डाल रहे हैं, यानी आपका जितना चिकन है उसके हिसाब से मैंने डेढ़ चम्मच चम्मच जो है वो नमक डाल दिया इसमें। चिकन जो है गोश्त का अपना ये कलर चेंज हो गया है। अब ये है एक चम्मच काली मिर्च, और यह है आधा चम्मच सुर्ख लाल मिर्च पिसी हुई। यानी हमने इसमें नमक, काली मिर्च और लाल मिर्च डाल दी है। थोड़ी देर बाद हम अदरक और लहसुन का पेस्ट भी इसमें डालेंगे। चिकन जो है इसने पानी अपना छोड़ दिया है। अब हम इसमें डाल देते हैं डेढ़ चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट जो हमने इसके लिए बना के रख लिया था। तो अब हम इसमें ये तकरीबन ये डेढ़ चम्मच हमने अदरक और लहसुन का पेस्ट इसमें डाल दिया है। अब हम इसको जल्दी से मिक्स कर लेंगे। ये रेसिपी मैं और मेरी सिस्टर मिलके बना रहे हैं क्योंकि इसमें बहुत सारी जो चीज़ें हैं बनाने के लिए। ये है सिरका, तो ये तकरीबन पाँच से छः चम्मच टेबल स्पून जो होता है वो पाँच से छः चम्मच सिरका डाल दिया। और यह है तकरीबन चार चम्मच सोया सॉस।
और ये दो से तीन चम्मच चिली सॉस। तब हम थोड़ी देर के लिए इसमें बनाएंगे, लास्ट में हम इसमें फिर केचप डालेंगे। खुशबू है वो बहुत मज़े की आ रही है क्योंकि इसमें सिरका और सोया सॉस वगैरह भी डला हुआ है। ये देखिए, ये जो है अब तकरीबन बन चुका है। अब हम इसमें केचप डाल देते हैं। ये तकरीबन हम इसमें एक कप केचप डाल रहे हैं। ये आप जितनी करी बनाना चाहते हैं आप उस तरह डालें, लेकिन हम इसमें एक कप जो है केचप डाल रहे हैं। ये तकरीबन हम बना रहे हैं सात से आठ बंदों के लिए, जो कि तकरीबन दस बंदों का आसानी से जो है वो ये हो सकता है। थोड़ी देर के लिए जो है हम इसको केचप में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो अब हम इसमें थोड़ा सा ही नहीं, हमने आधा कप इसमें पानी डाल दिया है। अब इसको मिक्स कर लेंगे और फिर जो है हम थोड़ी देर बाद गैस जो है वो बिल्कुल बंद कर लेंगे, क्योंकि केचप जो है वो बहुत, क्योंकि सिर्फ चिकन था और केचप था वो बहुत ज़्यादा गाढ़ा होता है, तो इसलिए हम इसमें थोड़ा सा जो है वो पानी डालना ज़रूरी है। तो इसलिए केचप एक कप था तो पानी जो है हमने वो आधा कप डाला है इसमें। इतनी मज़े की खुशबू आ रही है। और ये देखिए चिकन करी जो है वो हमारी बिल्कुल रेडी है। तो अब हम गैस जो है वो जल्दी से बंद कर लेते हैं। बाकी चीज़ें singaporeanrice के लिए हमने चिकन करी बना ली है। अब हम जल्दी से इसके लिए सॉस बनाते हैं। तो ये हमने एक बॉल लिया है जिसमें हम डाल रहे हैं मायोनीज़। तो ये तकरीबन एक कप जो है इसमें मायोनीज़ डाल रहे हैं। अब आधा कप जो है इसमें ये केचप डाल देंगे। ये थोड़ी सी काली मिर्च, ये तकरीबन आधी चम्मच, और हस्ब ज़ायका थोड़ा सा ही नहीं नमक, और फिर हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये मज़ेदार सा जो है वो सॉस बिल्कुल रेडी है हमारा। इसके लिए हमने केचप की एक बॉटल ले लेनी है जिसमें हम अमूमन केचप यूज़ करते हैं। तो उस बॉटल में हम ये डाल देंगे ताकि हम फिर ऊपर इसको सर्व कर सकें। ये देखिए हमने बॉटल ली है, इसमें हम ये सॉस।
हमारी चिकन करी भी बन चुकी है, सॉस भी बन चुका है। अब जल्दी से हम इसके लिए स्पेगेटीज़ बनाते हैं, जिसके लिए हमने लिया है ये तकरीबन तीन से चार चम्मच ऑयल और इसमें हमने वो बकाया जो बाकी लहसुन और अदरक का पेस्ट था जो हमने बना लिया था एक साथ ही सारा, कुछ हमने चिकन करी में यूज़ इस्तेमाल किया और कुछ अब हम यूज़ कर रहे हैं। तो इसमें हमने वही डेढ़ चम्मच जो है वो लहसुन और अदरक का पेस्ट डाल दिया है। इसको थोड़ा सा हम फ्राई करेंगे, यानी कि इसकी खुशबू जो है वो आने लग जाए और इसका कच्चापन जो है वो दूर हो जाए। अभी तकरीबन बन चुका है, तो अब जल्दी से जो है हम इसमें सब्ज़ियाँ डाल देते हैं। बहन से मैंने कह दिया कि जल्दी से मुझे सब्ज़ियाँ इसमें डाल दो, तो ये देखें क्योंकि वो मेरी हेल्प कर रही है। तो ये हमने गाजरें डाल दी, साथ में ये शिमला मिर्च। और साथ ही बंद गोभी भी। तो हम ये वेजिटेबल नूडल्स बना रहे हैं इसके लिए, क्योंकि चिकन करी जो है वो अलग से बनी हुई है। अब जल्दी से हम इसको मिक्स कर लेते हैं। तो इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, यानी अलग अलग आप तीन चार चीज़ें बनाएँ, तो इस वजह से मैं और सिस्टर जो है वो मिलके ये कर रहे हैं। ये तकरीबन डेढ़ चम्मच नमक हस्ब ज़ायका, यानी आप हस्ब ज़ायका इस्तेमाल करें। साथ में एक चम्मच काली मिर्च, ये आधा चम्मच लाल मिर्च, इसको मिक्स कर लेते हैं। तो बाद में हम इसमें सोया सॉस वगैरह डालेंगे। यह छः से सात चम्मच सिरका, चार पाँच चम्मच सोया सॉस और वही तकरीबन दो से तीन चम्मच जो है वो चिली सॉस। ये दो से तीन चम्मच, क्योंकि हम काली मिर्च भी हमने इस्तेमाल की है तो हमने बहुत ज़्यादा इसको तीखा नहीं बनाना। spaghetti जो है हम उबाल चुके हैं, चावल भी हमने उबाल के रख लिए हैं। चावल में उबालते वक्त हमने सिर्फ नमक डाला था और कुछ भी नहीं डाला। ये देखो ये अब जो है वो रेडी है। अब हम जल्दी से इसमें spaghetti डाल देते हैं। ये देखिए हमने उबाल के रख लिए थे, तब हम इसमें spaghetti डाल देते हैं और फिर हम इसको मिक्स कर लेते हैं। मैंने बहन से कहा कि आप जल्दी से इसको कांटों की मदद से मिक्स कर लें।
कोशिश करें कि इसको फॉक से आप, यानी कांटों की मदद से आप इसको जो है वो अलग करें ताकि फिर ये मिक्स करें, ताकि ये आपस में चिपके नहीं। ये देखो इतने मज़ेदार, इतने प्यारे लग रहे हैं। तो ये हम अब सर्व कर रहे हैं singaporeanrice. तो चावल क्योंकि हम पहले से बॉईल कर चुके हैं सिर्फ नमक में, तो हम पहले एक तह लगा लगा रहे हैं चावलों की। इसके ऊपर अब हम डाल रहे हैं स्पेगेटीज़, ये वेजिटेबल स्पेगेटीज़। अब हम ऊपर डाल देंगे इसके चिकन करी। तो माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ही मज़े की बनी है। अब जल्दी से ऊपर जो है ये इसके सॉस डाल देंगे। तो हमारी ये singaporeanrice बिल्कुल रेडी है।